ये जापानी लड़की हर दिन 2500 किलो बजन उठाती है। धूप होया बारिश हर दिन 20 किलो मेटर भागती है। और टोक्यो के हर गली कूचे से वाकिफ है। यूका आकिमोतो टोक्यो की चंद महिला रक्षाचालकों में से एक हैं। 22 साल की यूका परिटकों को घुमाती हैं और उन्हें जापानी संस्कृती के बारे में बताती हैं। चार महिने की कठिन ट्रेनिंग के बावजूद सडकों पर रूड़ियों को तोड़ना बड़ी चुनाती रहा। यूका को हमेशा यही सुनने को मिला कि ये औरतों का काम नहीं। लेकिन वो और दूसरी महिला रक्षाचालक सोशल मीडिया की मदद से लोग उपरिये हो रही हैं। कुछ महिलाएं तो रक्षाचलाकर एक लाख जापानी येन यानि साढ़ी छे हजार डॉलर से ज़्यादा कमा लेती हैं। लेकिन ये काम मुश्किल है और हर महिला इसमें सफल नहीं हुपाती।